सच है कि छब्बीस हज़ार के आसपास आके मार्केट के अंदर बहुत सारी चीज़ें जो अच्छी चीज़ें हैं वो डिस्काउंट होगी। बोले अच्छी चीज़ें क्या होती हैं जी? अच्छी चीज़ें का मतलब सेक्टोरल चर्निंग, वो आप जम कर देख पा रहे हो। मेटल्स के अंदर हुई, बैंक्स के अंदर हुई, I T के अंदर हुई, फार्मा के अंदर हुई, एफ एम सी जी के अंदर हुई। ये अगर आपको याद नहीं है तो सिर्फ पंद्रह दिन का डाटा उठाइए, आपको पंद्रह दिन में पांच बड़े सेक्टर्स की चर्निंग आपको क्लियरली विजिबल हो जाएगी। इस पंद्रह दिन में ग्लोबल मार्केट्स नहीं टूटे, इस पंद्रह दिन में लिक्विडिटी क्रंच के कोई प्रॉब्लम मार्केट के अंदर, सिस्टम के अंदर आपको नहीं दिखी है, और इस पंद्रह दिन में एफ I S की होल्डिंग में कभी भी आपको कटौती नहीं दिखेगी, बढ़ोतरी दिखेगी, भले वो स्टैंड स्टिल रहे हो या दो दो पॉइंट से बढ़ाए हो। तो कहने का मेरे मतलब है कि यहाँ पे बहुत सारी चीजें डिस्काउंट भी हो गई हैं।
कि हमें जो है सेक्टर आउटलुक और अर्निंग ग्रोथ पे फोकस करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ओवरऑल ब्रॉडर देखेंगे तो मैक्रो इंडिया के बहुत अच्छे हैं, फिस्कल डेफिसिट कंट्रोल में है, इन्फ्लेशन कंट्रोल में है और कम रिलेटिवली बाकी कंट्रीज के मुकाबले में मैक्रो पोजीशन इंडिया की बहुत अच्छी है। दूसरा, काफ़ी कंपनी जो है एक नई लेवल पे ग्रोथ के कगार पे पहुंच रही है, क्योंकि काफ़ी सारी जो ग्रोथ है लगभग जैसे कैपिटल गुड है, इंजीनियरिंग है या इंजीनियरिंग सॉरी इतना ई पी सी प्लेयर्स है, ये पंद्रह साल बाद इनमें थोड़ा सा तेजी का माहौल बन रहा है और इनकी जो अर्निंग ग्रोथ है ये कम से कम चार से पाँच साल लगभग चल सकते हैं, जिस हिसाब से गवर्नमेंट के या पावर सेक्टर के टारगेट्स है। तो मैं एकदम एक सेक्टर पे नहीं कहूँगा, बट इस बार जो मुझे लग रहा है कि लॉन्जिटिविटी जो है सेक्टर्स की या गवर्नमेंट के जो फोकस है वो बहुत ही क्लियर है।
बहुत ही शानदार सत्र आज का रहा है। हमने निफ्टी पर छब्बीस हज़ार दो सौ पचास के भी स्तर देखी, वहां से थोड़ा सा नीचे बाजार जरूर आए हैं और रिकॉर्ड हाइस पर ही होता रहेगा। आज एक्सपायरी का बहुत ही बढ़िया एक्शन हमने बाजार में देखा है। रोल ओवर्स बहत्तर तिहत्तर परसेंट के आसपास रहे अगर हम निफ्टी की बात करें तो, और निफ्टी बैंक डेढ़ सौ अंकों की मजबूती के साथ बंद होने जा रहा है। सेंसेक्स में रही पांच साढ़े पांच सौ अंकों की तेजी, आज हमने पिचासी हजार आठ सौ के भी लेवल देखे। फुल स्पीड में मारुति दौड़ा है, टाटा मोटर दौड़ा है, एम एन ए में अच्छी तेजी रही तो ऑटो में ये शेयर चले और मेटल में हिंडाल्को, टाटा स्टील, ये तमाम शेयर आज बढ़िया मजबूती के साथ बंद हुए हैं। ज्यादातर शेयरों में आज मजबूती रही है। एक शेयर ने अपनी तेजी गंवाई है और वो है लेटली हमने देखा H D F C bank ने आज ऊपर से थोड़ा सा इसमें रिवर्सल आया है, अदरवाइज बाजार का ओवरऑल मूड ठीक रहा है।